कैसे हैं student स्वागता आप सभी का आपके अपने youtube channel friend of student में आज की इस वीडियो में आप पढ़ेंगे exercise 14.2 question number 4 question number 4 का part first second or third में आपको पिछली वीडियो में पढ़ा चुका हूँ link मैंने description box में दे दिया आप उस वीडियो को भी देख सकते हैं part fourth हमें दिया एकसी घा 4 माइनस ब्रैकेट में एकस माइनस जैट की घा 4 इसके हमें गोडनखंड करने हैं तो सबसे पहले हम क्या करेंगे इसको a square minus b square इस form में लिख लेते हैं ठीक है एकसी घा 4 को हम कैसे लिख सकते हैं x की घा 2 की घा 2 ठीक है जब ब्रैकेट अटाएंगे इन दोनों घातों की घुणा होगी दो दुनी चार हो जागो तो हमें क्या में लेका x घा 4 तो इसका मत भूगा x घा 4 को हम x घा 2 की घा 2 के रूप में भी लिख सकते हैं इसको हम कैसे लिख सकते हैं इसको हम लिख सकते हैं x-z की घा 2 ब्रैकेट 1 की घा 2 ठीक है जैसे यह ब्रैकेट अटाएंगे इन दोनों घातों की घुणा होगी तो हमें क्या मिल जागा यही मिल जागा x-z की घा 4 ठीक है अब अगर इस टो एंड सम x square को मालने a और x-z का holy square को मालने b तो हमें क्या मिलेगा a की घा 2 माइनस b की घा 2 तो हमें यही form मिल जाएगी ठीक है तो इसको solve करने पर हमें क्या मिलता है यह मिलता है जब इसको solve करेंगे तो क्या मिलेगा यानि x square और x-z का holy square इन दोनों के एक बाग प्लस करके लिख लेते हैं चलिए x square प्लस x-z का holy square ठीक है इन दोनों को मैंने क्या किया प्लस करके लिख लिए आब एक ब्रैकेट में इन दोनों को माइनस करके लिख लिए लिए x2- x-z का whole square थीक है यह हो गया आपका इस सर्फ सम्मिकाय के नुसार अब इसको हम solve करेंगे x-z का whole square इसको हम a-b के whole square के नुसार खोळ लेंगे a-b का whole square students क्या होता है a square minus 2ab plus b square ठीक है तो चलिए इसको solve करते है x square हमारा ऐसी आ जागा plus आ जागा इसको हमें क्या करना है a minus b के whole square के नमसार खोल लेना है x हमारा a हो जागा और z हो जागा b तो हमें क्या मिलेगा x square minus 2xz और plus z square ठीक है अब इस bracket की बात कर लेते है x square आप ऐसे ही रहने दे है अब हमें क्या गन्ना है इस वाले को x minus z के whole square को a minus b के whole square के नमसार खोल लेना है यह minus आप लगा लीजिए और इसको हम खोल लेते हैं x square minus 2xz plus z square और यहां bracket 1 और यह भी bracket 1 ठीक है अब यह bracket अटा लेते हैं छोटी वाली तो x square ठीक है यहां plus है तो सारा चिन वही आ जाएगा यानि plus x square minus 2xz plus z square ठीक है अब इसकी bracket solve को लेते हैं यह bracket अटाएंगे तो हमें मिलेगा x square यह वाला ठीक है जैसी bracket अटाएंगे यह x square किसका है plus का आगे कोई चैन नहीं यह प्लस का है bracket एटेगी minus और plus की गणा होगी तो minus plus होता minus ठीक है फिर हमें मिल जागा x square के लिए अब minus और minus की गणा होगी तो होजाएगा plus फिर हमें मिल जागा 2xz ठीक है plus और minus की गणा होगी तो हमें मिलेगा minus Z square और यहां bracket बंद है ठीक है अब इनको हम क्या करेंगे जो सेम पद हैं उनको अगर जोड़ रहें तो जोड लेंगे और घट रहें तो घटा लेंगे देखिए यहां पर X square और यहां पर भी X square है इसके आगे कोई चिन नहीं है तो यह भी प्लस का यह भी प्लस का यह भी प्ल इन दोनों को हमने किया जोल लिया, 2x² हो गया, फिर हमने लिख लिया, प्लस z², अब हमारा बचा गया, माइनस 2xz, ठीक है, यह सॉल्व हो गया है, हम पर, अब इसको सॉल्व कर लेते हैं, देखिए, यह प्लस का x², यह माइनस का है, तो घट जागा, यानि cancel हो जागा, 1x² में से 1x² जागा, 0 बचेगा, तो ऐसी इस्तितियम क्या रहते हैं, cancel कर देते हैं, ठीक है, तो यहां में ब्रैकेट में लेगा, 2xz-z², ठीक, अब इसमें देखिए, यानि दो पद हैं, एक पद यह रहा, और एक पद यह रहा, यहां पर भी z है, यहां पर भी z है, तो हम इसमें क्या गरेंगे, z common ले लेंगे, पहले तो यह ही उतार लेते हैं, 2x² plus z² minus 2xz, ठीक है, अब यहां में common क्या लेना है, जैड common ले लेते हैं ठीक है जब यहां से जैड निकल जाएगा जैड निकल जाएगा तो क्या उचेगा टू एक्स ठीक है माइनस लगाएंगे जैड गुना जैड है एक जैड निकल जाएगा तो क्या उचेगा जैड ठीक है तो यह हमारे हो जाते हैं गोडन खंडी है अब च चली next part करते हैं, last part students दिया है, a की गाद 4 minus 2, a की गाद 2, b की गाद 2 plus b की गाद 4, तो इसको देखकर ही आप समझ गए, कि ये है a square minus 2ab plus b square, इस form में दिया है, जब इसको हम close करेंगे, तो हमें क्या मिलेगा, a minus b का whole square, a minus b के whole square हो खोलने पर हमें ये मिलता, जब इसको close करेंगे तो ये मिले लागा, ठीक है, तो सबसे पहले तो हम इस form में इसको लिख लेते हैं, a की गाद 4 को हम लिख सकते हैं, a की गाद 2 की गाद 2, ठीक है, minus लगाए, 2 into, यहीं छोड़ दें, ठीक है, अब last पर चले जाए, plus लगाए, b की गाद 4 को हम लिख सकते हैं, b की गाद 2, ठी तो रहाँ देखिए जैसी ब्रैक्ट डायेंगे दोनों घातों ही गोना होगी तो है मिलेगा एक ही घात 2-4 यह मिल जाएगा माइनस आ जाएगा इसको जब multiply कर देंगे तो यह हो जाएगा 2 A की गाद 2 B की गाद 2 यानि 2 A स्क्वाइर B स्क्वाइर 2 A स्क्वाइर B स्क्वाइर ठीक है पिलस कर पिलस आजाएगा जब इसको solve करेंगे ब्रैकेट ड़ाएगे तो हमें क्या मिल जाएगा B की power 4 इसको जब close करेंगे तो हमें क्या मिलेगा देखी यहां पर हमने जब close किया यह और यह वाला लिया था ठीक है इसको close किया ना पहले A ले लिया फिर minus लगाया फिर last वाला ले लिया इसी प्रकार से मिहाँ करेंगे पहले ले लेंगे A square माइनस लगाएंगे फिर लास्ट में लिखा हमारा B square इसको ले लेंगे बंद कर देंगे का whole square ठीक है जैसे यहाँ whole square लगा हुआ whole square लगा देंगे clear अभी यहाँ अंदर हमें एक सर्फसमी का और मिल गई A square minus B square इसको हम solve कर लेते हैं चलिए इन दोनों को एक बार हम क्या करते हैं plus करके लिख लेते हैं और एक bracket में इनको हम minus करके लिख लेते हैं ठीक है यह गया अंदर का solution bracket लगा यह और इसका whole square ठीक है अब जैसे bracket को डाएंगे इस गात से यहाँ कोई घात नहीं एक घात है तो इस घात की गुणा हो जाएगी और यहाँ भी कोई घात नहीं तो यहाँ पर भी इन दोनों की गुणा हो जाएगी आप चाहा है तो इसको two times लिख सकते है a प्लस b और इसको लिख लें a और a माइनस b यह हो जाते हैं गोणनखन और वीडियो पसंद आई तो प्लीज वीडियो को लाइक ज़रू करें चैनल को सबस्क्काइब करें वीडियो को देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद और आपका जो मुझे सपोर्ट मिला उसके लिए भी आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद मिलते हैं अगली वीडियो में